मैंने बनाई है मटर पनीर की सब्ज़ी। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इंग्रेडिएंट्स हैं। ये मैंने छः प्याज हैं जिन्हें मैंने रफली तरीके से काट लिया है। और छः ही मैंने टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के। और आधा पीस जो है वो मैंने अदरक का लिया है। और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली हैं और चार हरी मिर्ची लिया है जिन्हें मैंने काट लिया है। और ये है मेरे एक पाव मटर, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी, थोड़ा सा जीरा लिया है मैंने और लाल साबुत मिर्ची ली है। और ये मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है जिन्हें मैंने इस साइज़ का काट लिया है। तो अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसको पीस लेंगे। इसका हमें पेस्ट बनाना है। तो हम इसे पीस लेते हैं पहले। ये मिक्सर में मैंने इसे डाल दिया है। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। मसाला जो है वो मैंने पीस लिया है। ये देखिए मैंने पीस लिया है। अब इसे मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। बाउल में मैंने निकाल लिया है। अब जो ऑयल है वो मैंने गरम कर लिया है। ऑयल मैंने इस क्वांटिटी में लिया है। ऑयल जो है वो मेरा गरम हो चुका है। सबसे पहले मैं इसमें ज़ीरा और लाल साबुत मिर्ची डालूँगी। अब मैं इसमें मसाला डाल दूँगी जो मैंने पीसा हुआ है। अब इसे हम मसाले को जो है वो भून लेंगे। जो है वो भून चुका है मेरा। और मैंने इसे हाई फ्लेम पे भुना है। अब मैं इसमें नमक मिर्च डाल देती हूँ। सबसे पहले मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक जो है वो हमें, मैं इतना डाल रही हूँ। एक चम्मच से थोड़ा सा कम। नमक आप स्वाद अनुसार डालिएगा। लाल मिर्च डाल रही हूँ। धनिया पाउडर, हल्दी। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से।
मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी, जिससे हमारा मसाला जो है वो अच्छे से और हो जाएगा, अच्छे से पक जाएगा मसाला। थोड़ा सा ही मैंने इसमें पानी डाला है। पानी सूखने तक सूखने तक हम इसे पका लेते हैं। मसाला जो है वो भुन चुका है। ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने। हो चुका है मसाला। अब इसमें हम मटर डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। पानी जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा कि आपको इसकी ग्रेवी कैसे चाहिए, एकदम थिक चाहिए या फिर आपको तरी अच्छी चाहिए इसकी। तो मैंने एक गिलास इसमें पानी डाला है, बस इतना ही मैं पानी डाल रही हूँ। अब मैं ढक्कन लगा के इसको सीटी दिलानी है हमें। ढक्कन लगा दिया है मैंने, अब मैं इसे चार पाँच सीटी दिला दूँगी और हाई फ्लेम पे कर रही हूँ मैं। पाँच सीटी जो है वो आ चुकी हैं, पाँच सीटी दिलाई है मैंने। मैंने गैस जो है वो बंद कर दिया है। अब इसका हम प्रेशर निकाल लेंगे।
है वो हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने इसकी थिकनेस ऐसी रखी है सब्ज़ी की और मटर है वो अच्छे से गल चुके हैं। अब एकदम एंड में जो है हम इसमें पनीर डालेंगे ऊपर से ही। रेडी हो गई है सब्ज़ी हमारी एकदम। अब मैं इसे सर्व
है वो मैंने सर्व कर ली है। रेडी हो चुकी है। आपको मेरी अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पसंद आए तो शेयर करें।